प्यारे बच्चों, विभिन्न शिक्षकों और बच्चों के रिक्वेस्ट पर गृह विज्ञान Home Science का मॉडल प्रश्न पत्र विभिन्न गेस पेपरों की सहायता से तैयार किया गया है। परीक्षा उपयोगी क्वेश्चन इसमें है जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम लोग सेट चार के प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले मैंने सेट वन, टू और थ्री के महत्वपूर्ण प्रश्नों को बता दिया है। यदि आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। अपने चैनल Economics+ पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और गृह विज्ञान के बच्चों तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं ताकि वे भी इसका लाभ ले सके। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है सेट चार के लिए, धब्बे छुड़ाने की रासायनिक विधि क्या है? तो बेंजीन, कार्बन टेट्राक्लोराइड जैसे रासायनिक द्रव्य धब्बे छुड़ाने की रासायनिक विधि के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है रेडीमेड वस्त्रों की लोकप्रियता के कारण लिखिए। तो रेडीमेड वस्त्र किफ़ायती एवं आकर्षक दिखते हैं, इन्हें खरीदकर सीधे पहना जाता है। यदि आप चाहते हैं कि आपकी पोशाक आरामदायक हो तो खरीदते समय किन बातों को ध्यान में रखेंगे? तो वस्त्र सूती हो एवं ज़्यादा कसा या ढीला ना हो। वक्र रेखाएं क्या होती? तो टेढ़ी, तिरछी, आड़ी रेखाएं वक्र रेखा कहलाती है। ज्वर किसे कहते हैं? तो बुखार को ज्वर कहते हैं। इससे इसमें शरीर का तापमान बढ़ जाता है, जोड़ों में दर्द, आंखों में जलन, स्वाद के प्रति निष्क्रियता आदि ज्वर के लक्षण है। शरीर में प्रतिरोधी शक्तियों की कमी से अथवा रोगजनक जीवाणुओं की मौजूदगी मौजूदगी से ज्वर उत्पन्न हो जाता है। छठा है शारीरिक विकास की परिभाषा दीजिए। तो शरीर के आकार भार में बढ़ोतरी शारीरिक विकास कहलाता है। शारीरिक विकास को विभिन्न प्रकार के अवयव प्रभावित करते हैं। हार्मोन की सक्रियता भी शारीरिक विकास हेतु जिम्मेदार होते हैं। बजट बनाने का महत्व लिखे। तो बजट का महत्व, कर्ज से मुक्ति मिलती है, घर खुशहाल बनता है, बचत एवं विनिवेश संभव हो पाता है। शादी ब्याह, पढ़ाई, बीमारी, मृत्यु के समय व्यक्ति पैसों का मोहताज नहीं रहता। आठवां है वस्त्रों द्वारा शारीरिक त्रुटियां छुपाने के उपाय लिखे। तो वस्त्रों द्वारा अंगों के ढकने के साथ साथ शारीरिक त्रुटियों को भी छुपाया जाता है। जैसे हाथ पर कटे निशान को पूरे आस्तीन के कपड़ों द्वारा छुपाया जा सकता है। पैरों में पड़े दरार को छुपाने के लिए मोजे का प्रयोग किया जाता है। स्तनों को सुडौल दिखाने के लिए अंतर्वस्त्र पहना जाता है। नौवां है खाद्य पदार्थों में मिलावट से सुरक्षा की उपयोगिता लिखे। तो खाद्य पदार्थ में मिलावट से स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ता है। ऐसे अमिश्रित आहार के सेवन से व्यक्ति रोगी बन जाता है। ड्रोप्सी नामक बीमारी अपमिश्रण करुआ तेल के सेवन से होता है। लीवर, किडनी, ब्लड प्रेशर, मोटापा की बीमारी अपमिश्रित पदार्थों के सेवन एवं प्रदूषण से फैलता है। अतः खाद्य पदार्थों में मिलावट की जांच समय समय पर करते रहना चाहिए। सब्जियों, मेवा एवं मिठाइयों को खरीदते समय विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है।
दसवां है, अप्रत्यक्ष वास्तविक आय क्या है? तो वैसे आय जिसमें प्रत्यक्षता लाभ नहीं मिलता अप्रत्यक्ष वास्तविक आय कहते हैं। उदाहरण के लिए बच्चों की अच्छी शिक्षा से बच्चे भविष्य में नौकरी व्यवसाय कर घर की स्थिति देश समाज में सुदृढ़ करते हैं। इसी तरह के अन्य आय अप्रत्यक्ष वास्तविक आय कहलाते हैं। ग्यारह है, किन खाद्य पदार्थों में आईएस का मानक चिन्ह दिया जाता है? इस देने वाले ब्यूरो का नाम लिखें। तो गुणवत्ता का निशान आईएसआई मार्क कहलाता है। डिब्बा बंद अचारों, सूखे मसालों, सोयाबीन आदि पर यह मार्क दिया जाता है। इसका अर्थ यह है कि यह मानक परिश्रम ब्यूरो द्वारा खाने के उपयुक्त है। इसे आंख मूंद कर खरीदा एवं इस्तेमाल किया जा सकता है। आईएसआई मार्क केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद द्वारा प्रदान किया जाता है। बारह है, सामान्य आहार से आप क्या समझते हैं? तो नित्य प्रति के आहार को समान आहार कहते हैं। जैसे झारखंड में नाश्ते में रोटी, पूड़ी, पराठे, सब्जी, दाल, दही, अचार आदि खाते हैं। दोपहर में चावल, दाल, सब्जी आदि खाते हैं। यही सामान्य आहार कहलाते हैं। तो बचत के लाभ लिखें। तो बचत के लाभ है, दुर्घटना के समय खर्च करना आसान रहता है, शादी ब्याह श्राद्ध में आर्थिक विपन्नता नहीं होती है, बच्चों की पढ़ाई एवं मनोरंजन बाधित नहीं होता है, भविष्य निधि के रूप में आर्थिक सहयोग मिलता है। चौदह है, किन्हीं दो परिवारों की पोषक आवश्यकताएं एक समान नहीं होती, क्यों? तो परिवेश एवं आर्थिक स्थिति में भिन्नता के चलते दो परिवारों की पोषक आवश्यकताएं भिन्न होती है। आर्थिक रूप से संपन्न लोग आलसी हो जाते हैं, अतः वे खाने में जंक फूड एवं होटल पर निर्भर हो जाते हैं। मध्यवर्गीय परिवार में बचत एवं अन्य कारणों से खाना घर में ही पकता है, अतः दो परिवारों की पोषक आवश्यकताएं कभी एक समान नहीं होती है। पंद्रह क्वेश्चन है, भोजन को सुंदर ढंग से परोसना क्यों आवश्यक होता है? तो भोजन हमें ऊर्जा प्रदान प्रदान करता है, अतः भोजन को सुंदर ढंग से परोसना चाहिए। सुंदर ढंग से भोजन को खाने वाला अत्यंत चाव से खाता है। ऐसे आहार में काफ़ी संतुष्टि मिलती है। सुंदर ढंग से परोसे गए भोजन को खाने वाला गृहिणी की तारीफ करता है, अतः भोजन को परोसना एक कला है। इस कला में जो जितना पारखी होगा वही सफल गृहिणी कहलाएगी। सोलह है, संक्रामक रोगों से बचाव के समान तरीके लिखिए। तो संक्रामक रोगों से बचाव के समान तरीके इस प्रकार हैं। पहला, संक्रामक रोगों से प्रभावित लोगों से दूर रहना चाहिए। दूसरा, टीके लगवाना चाहिए। तीसरा, दूषित जल एवं भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। घर एवं परिवेश को साफ सुथरा रखना चाहिए। रोगी को सही इलाज करना चाहिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, जल की उपयोगिता पर एक टिप्पणी लिखिए। तो जल ही जीवन है। शरीर की दैनिक प्रक्रम में जल की अनिवार्यता विदित है। भोजन निर्माण, स्नान, शौच सभी कार्यों में जल जरूरी है। पौधों के पुष्पन में जल जरूरी है। पशुओं के लिए जल जरूरी है। सच तो यह है कि भोजन के बिना मनुष्य कुछ दिनों तक जीवित रह सकता है, किंतु जल के अभाव में जीवन बचाना असंभव है। अतः आज जरूरी है कि हम जल की उपयोगिता को समझते हुए जल के उपयोग एवं संरक्षण को सीखें, ताकि भविष्य में जल की दुर्लभता ना हो जाए।
अठारह क्वेश्चन है, क्रियात्मक विकास का महत्व लिखिए। क्रियात्मक विकास का तात्पर्य कर्मशीलता से। कर्मठ व्यक्ति ही देश एवं समाज में कुछ कर सकता है। कर्मठता द्वारा ही घर परिवार में खुशहाली संभव है। बालपन से जैसे ही युवावस्था शुरू होती है, व्यक्ति कार्यशील होना पसंद करता है, तभी वह अपने परिवार का पालन कर सकता है। विभिन्न प्रकार के प्रक्रम द्वारा अर्थोपार्जन कर घर चलाया जाता है। अतः क्रियात्मक विकास का जीवन में काफ़ी महत्व है। लास्ट क्वेश्चन है, हैजा रोग के लक्षण, कारण, उपचार, रोकथाम व बचाव के बारे में लिखिए। तो लक्षण, बार बार दस्त आना, उल्टी आना, शरीर में पानी की कमी हो जाना, सिर दर्द, हाइड्राडेंशन के कारण आंखों की पुतली का स्थिर होने लगना। कारण, जीवाणु द्वारा हैजा फैलता है। ये जीवाणु जल, भोज्य पदार्थ को प्रदूषित कर देते हैं, इन्हें खाने से हैजा होता है। रोकथाम, व्यक्ति को तुरंत डॉक्टर के पास ले जाकर उपचार कराना चाहिए। नींबू, नमक, चीनी मिश्रित पानी या ग्लूकोज का ग्लूकोज का पानी पिलाते रहना चाहिए। बच्चों, वीडियो को ज़रूरतमंदों को जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।